हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा geetakinnu.com में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं फिर से एक नया और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा।
आज हम बना रहे हैं आलू प्याज का एक ऐसा नाश्ता जो कि बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है, झटपट बन जाता है। उसके लिए मैंने यहाँ पर तीन बड़े साइज़ की प्याज ली है, आप छोटी भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसे छील लेंगे और यहाँ पे इसके हमें स्लाइस करने हैं, जैसे हम सैलड के लिए करते हैं। तो इस तरह से जो ऊपर का हिस्सा है वो हम निकाल देंगे, हमें नहीं चाहिए। अब इसके पतले पतले स्लाइस कर लेंगे, जिस तरह से हम सलाद काटते हैं प्याज का। तो थोड़ा मोटा ही रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। तो जितने मैं आपको दिखा रही हूँ इस साइज़ के आपको स्लाइस काट लेने हैं। तो आप छोटी प्याज भी ले सकते हैं, बड़े मेरे पास बड़ी थी तो मैंने यहाँ पर बड़ी यूज़ की है। आप अगर आपके पास छोटी है तो छोटी भी ले सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पे प्याज के स्लाइसेस मैंने काट लिए हैं, इसे मैं अच्छे से धो लूँगी। तो मैंने प्याज के स्लाइस को धो लिया है अच्छे से, इसमें काफ़ी पानी लगा हुआ है तो मैं इसे इस तरह से कपड़े से सुखा लूँगी, पानी नहीं लगा होना चाहिए। तो इस तरह से सारी प्याज मैं सुखा लूँगी, इसका जो पानी है वो इस तरह से कपड़े से पोंछ लूँगी। अब यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है जिसके अंदर मैं करीब पाँच मैंने बड़े उबले हुए आलू लिए हैं। अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी दो हरी मिर्च जिन्हें मैंने बारीक काट लिया है, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, लाल मिर्च ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून। हमने हरी मिर्च भी ऐड की है इसलिए लाल मिर्च कम ऐड करेंगे। साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी हाफ टी स्पून गरम मसाला, एक टीस्पून के करीब हम चाट मसाला ऐड कर देंगे। चाट मसाला में भी नमक होता है इसलिए नमक बहुत ध्यान से ऐड करिएगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आलू को अच्छे से मैश कर लेंगे और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें बिल्कुल भी मोटे-मोटे लम्ब्स नहीं होने चाहिए। तो ये नाश्ता बहुत ही झटपट तैयार हो जाता है। कभी भी आपके घर मेहमान आ जाए अचानक से तो भी आप बना सकते हैं।
आपका, आपको भूख लगी हो शाम के टाइम, अक्सर बच्चों को भूख लग जाती है, तो उस टाइम पे भी आप इसे इवनिंग snacks के तौर पे दे सकते हैं। मेहमान आ जाए उन्हें खिला सकते हैं, खुद भी खा सकते हैं कभी मन करे तो। ये बहुत ही easy नाश्ता है। यहाँ पे मोटे मोटे टुकड़े नहीं होने चाहिए। तो ये हमारा आलू का मिक्सचर तैयार हो गया है और ये मैंने प्याज ली है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से प्याज का स्लाइस लेंगे और इसके ऊपर आलू लगा देंगे इस तरह से। तो जितना मोटा आप रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। इसे पूरा अच्छे से कवर करना है आलू से। तो जिस तरह से कटलेट होता है उसी की शेप हम इसे दे देंगे, इस तरह से पूरा कवर कर देंगे इस तरह से। तो अगर आप छोटे जो छोटी प्याज लेंगे तो छोटे बनेंगे आपके, अगर बड़ी लेंगे तो इस तरह से बड़े बड़े पीसेस बनेंगे। तो इस तरह से हम सारे स्लाइस को कवर कर लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल कटलेट की शेप में आ गया है, किसी को भी नहीं पता चलेगा अंदर अंदर हमने प्याज का स्लाइस रखा है। इस तरह से एक और बना लेते हैं। तो अगर इस तरह से प्याज निकल भी जाती है, टूट भी जाती है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, तब भी हम इस तरह से इसे कवर कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो ये बहुत ही चटपटा नाश्ता है, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, ट्राई करके देखिएगा। ऊपर से भी इस तरह से कवर कर देंगे। तो आप चाहे तो बिल्कुल पतली पतली लेयर भी लगा सकते हैं, मोटी लगा सकते हैं, जैसी आपको पसंद हो। अगर प्याज छोटी ले रहे हैं तो आपके बहुत सारे तैयार हो जाएंगे, अगर बड़े साइज़ की लेंगे मेरी तरह तो कम ही पीसेस तैयार होंगे। तो मेरे पास फ़िलहाल बड़ी पड़ी थी तो मैंने यहाँ पे बड़ी प्याज ले ली है। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से कवर कर दिया, कहीं से भी खुला नहीं रहना चाहिए। तो ये हमारा दूसरा भी तैयार हो गया। तो इसी तरह से हम बाकी के सारे तैयार कर लेंगे, जितने भी हमारे तैयार होंगे यहाँ पे हम सारे इसी तरह से तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मेरे पांच तैयार हुए हैं, क्योंकि जो मेरी प्याज थी वो बड़े साइज़ की थी। अगर छोटी होगी आपकी तो ज़्यादा तैयार होंगे। अब यहाँ पे हम एक बेसन का घोल बनाएंगे। उसके लिए मैं यहाँ पर एक कप बेसन ले रही हूँ, ये बारीक वाला बेसन है। इसमें मैं ऐड करूँगी वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लावर, या फिर आप अरारोट भी ले सकते हैं और नहीं तो चावल का आटा भी ले सकते हैं। अब मैं इसमें हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च ऐड कर दूँगी, नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, गरम मसाला half teaspoon, one teaspoon chaat masala. अब इसमें हल्का हल्का पानी ऐड करेंगे, एक साथ ज़्यादा पानी ऐड ना करें, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़ें। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके मिक्स करते जाएं।
तो जब इस तरह से करेंगे तो इसकी में गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। अगर एक साथ ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो गुठलियाँ ख़त्म करने में दिक्कत होगी। पहले मैं अच्छे से फेंट लूँगी, उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करती जाऊँगी और एक मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर हमें तैयार करना है। तो इस तरह से अच्छे से फेंट लेंगे, बिल्कुल भी लम्प्स ना रहें। थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड करूँगी, मुझे गाढ़ा लग रहा है, हमें एक मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए। तो ये हमारा बैटर तैयार हो गया है। इसके अंदर मैं लास्ट में ऐड करूँगी दो चुटकी बेकिंग सोडा। और बेकिंग सोडा डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे जो हमारा नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा फूला फूला और tasty बनेगा और कुरकुरा बनेगा। तो ये हमारा बेसन का मिक्सचर रेडी हो गया है। अब ये जो कटलेट हमने बनाए थे इसे हम बेसन में डिप करेंगे और डिप कर करके हम इसे गरम-गरम तेल में फ्राई करेंगे। तो अभी मैं इसे नहीं डाल रही हूँ, पहले मैं तेल रख दूँगी गैस पे गर्म होने के लिए, उसके बाद इसे डिप करूँगी। तो मैंने तेल रख दिया है गैस पे तेज़ गर्म होने के लिए। अब मैं इस तरह से डिप करूँगी और कढ़ाई में डालती जाऊँगी। ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं, tasty बनते हैं। ट्राई करके ज़रूर बताइएगा मुझे कैसा लगा आपको। तो जब भी आपको समझ में ना आए कि आज अगर मेहमान आपके घर अचानक से आ गए तो आपको समझ में नहीं आ रहा क्या बनाएं, तो इस तरह से आलू और प्याज एक ऐसी चीज़ है जो सभी के घर में होती है हमेशा। तो इस तरह से आप इस नाश्ते को ट्राई कर सकते हैं। तो इसे मैं हाई फ्लेम पे ही फ्राई करूँगी दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक। और ये जो एक्स्ट्रा है ये हम निकाल देते हैं। तो ये तो एक साइड से थोड़ा पक गया है, इसे मैं पलट देती हूँ। और इसे हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है आपको पलट पलट कर। तो इसे फिर से पलट देते हैं। अब यहाँ पे मुझे थोड़ा सा खुला हुआ नज़र आ रहा है, अगर ये बीच में से खुल जाएगा तो उसमें तेल भर जाएगा। तो मैंने यहाँ पे बेसन का बैटर लगा दिया है जिससे फिर से कवर हो जाए और तेल इसके अंदर भरे नहीं। और हाई फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे तो तेल को भी कम एब्जॉर्ब करेगा। हमेशा ध्यान रखें जब भी तेल आपका तेज़ गर्म होता है तो जो भी चीज़ आप फ्राई कर रहे हैं वो कम तेल अब्जॉर्ब करती है। तो यहाँ पे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है, काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। तो इस तरह से गोल्डन ब्राउन होने पे हम इसे निकाल लेंगे और ये हमारा नाश्ता बिल्कुल रेडी हो गया है।
ये देखिए, बिल्कुल करारा क्रिस्पी नाश्ता, एकदम चटपटा। आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा जब इसे आप खाएंगे गर्मा गर्म। तो बाकी बचे हुए भी मैं इस तरह से डाल दूँगी बेसन में डिप कर करके। ये देखिए, इस तरह से डिप कर करके डालते जाएंगे और इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो अब हम इसे कट कर लेते हैं, एक पीस में कट करके आपको दिखाती हूँ। तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है ऊपर से। तो इसे गर्मा गर्म सर्व करें, ठंडा होने पे बिल्कुल नहीं अच्छा लगेगा। इसे जब आप गर्मा गर्म फ्राई करके निकालें तभी इसे सर्व करें। तो ये देखिए कुछ इस तरह से इसके अंदर प्याज की भी स्लाइस है, आलू का भी मिक्सचर है, ऊपर से बेसन की कोटिंग है। बहुत ज़्यादा tasty लगता है, ट्राई ज़रूर करिएगा और बच्चों को खिलाइए, मेहमानों को खिलाइए और लिख के बताइए कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा फ्रेंड्स के साथ, फैमिली।